अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाले Chana Dal Vada की रेसिपी, जो ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे फ्रेंड्स, और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कर लीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक बॉल ले लिया है जिसमें मैं डाल लूँगी डेढ़ कप चने की दाल। तो देखिए यहाँ पर मैंने डेढ़ कप चने की दाल ले ली है। अब इसमें डाल लिया है बॉल में। अब इसको हम धो लेंगे, तीन से चार पानी से अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद मैंने इसमें पानी डाल लिया है अच्छे से धोने के बाद। अब इसको ढक हम रख देंगे। तो कम से कम इसको मैं तीन से साढ़े तीन घंटे भिगा लूँगी फ्रेंड्स। आपके पास अगर टाइम ज़्यादा है ना तो आप चार घंटे, छः घंटे या फिर रात भर के लिए ही भिगा सकते हैं, तो अच्छा रिजल्ट आएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने साढ़े तीन घंटे के लिए इसको भिगा लिया था। तो आप देख सकते हैं ये भीगने के बाद अच्छे से टूट रही है जब मैं इसको दबा रही हूँ तो, तो इस तरीके से इतनी तो भीगनी चाहिए दाल। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से भिगा लिया था साढ़े तीन घंटे के लिए। अब यहाँ पर देखिए मैं एक छन्नी में इसको छान लूँगी और इसका सारा पानी हमने अच्छे से निकाल लेना है। तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, इसको मैं पानी निकलने के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पर मैंने तकरीबन इसको दस से पंद्रह मिनट रख दिया था, पानी इसका सारा अच्छे से निकल गया है दाल में का। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटी सी कटोरी ले ली है जिसमें मैं तीन से चार छोटी चम्मच साबित दाल निकाल रही हूँ, क्योंकि बाद में इसको डालूंगी मैं। चने की दाल के वड़े हैं ना तो दिखने चाहिए, लेकिन ऑप्शनल है फ्रेंड्स, आप चाहे तो पूरी दाल भी पीस सकते हैं बिना निकाले के। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है जिसमें हम ये दाल डाल लेंगे। तो थोड़ी थोड़ी सी दाल इसमें मैं मिक्सी जार में डालती जाऊँगी और इसको पीस लूँगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पानी का इस्तेमाल हमने बिल्कुल भी नहीं करना है, बिल्कुल भी थोड़ा भी पानी इसमें नहीं डालना है। तो ये यहाँ पर हल्की सी दरदरी सी तो देख सकते हैं आप, हल्की दरदरी सी होनी चाहिए दाल, इतना सा हमने पीस लेना है। तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है मैंने इसमें, बिल्कुल भी पानी नहीं डालना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से मैंने अच्छे से इसको पीस कर रेडी कर लिया है। तो एक बाउल में निकाल लेंगे। अब जो दूसरी दाल है ना, सारी दाल को हम इसी तरीके से पीस कर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है वड़े बनाना और बहुत ही मज़े के भी बनते हैं ये। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारी दाल को अच्छे से पीस कर रेडी कर लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे, मैंने एक बड़ी प्याज लेकर देखिए बारीक सा चॉप कर लिया है इस तरीके से प्याज को। तो ये प्याज डाल लेंगे। तो प्याज वड़ों में बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड्स, चने के दाल के वड़े जब हम बनाते हैं ना तो प्याज बहुत अच्छी लगती है उसमें। तो एक बड़ी प्याज को डाल लिया है मैंने इसमें बारीक कट कर कर। अब देखिए इसमें डाल लेंगे हम एक चम्मच मैंने साबित ज़ीरा डाल लिया है इसमें। अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर एक चम्मच मैं डाल रही हूँ रेड chilli flakes. अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर दो पिंच मैंने यहाँ पर ले लिया है hing, hing ले लिया है मैंने दो पिंच। अब इसमें डाल लेंगे हम आधा चम्मच नमक, तो नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। अब इसमें डाल लेंगे मैंने यहाँ पर देखिए दस से बारह Lassen की कलियाँ लेकर ग्रेट कर लिया था इसको मैंने, ये डाल लेंगे हम इसमें। और यहाँ पर देखिए एक से डेढ़ इंच मैंने adrak का टुकड़े को भी बारीक ग्रेट कर लिया।
ग्रेट कर लिया है। तो यहाँ पर इस तरीके से जब हम adrak Lassen को डालेंगे ना फ्रेंड्स, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। अब यहाँ पर आधी छोटी चम्मच से भी कम मैंने थोड़ा सा soda डाल लिया है, मीठा soda. अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और बारीक कट कर कर karyapak ले लिया है मैंने, वो भी डाल लेंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। तो karyapak का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स, ये चने दाल वड़ों में आप ज़रूर डालिए karyapak इसमें। अब यहाँ पर जो हमने दाल निकाल ली थी ना, साबित दाल, वो भी डाल लेंगे इसमें। अब देखिए यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच ले लिया है चावल का आटा। तो आप नॉर्मल चावल घर पर जो होते हैं ना, वो चावल ले लीजिए थोड़े से और इसको मिक्सी जार में डालकर बारीक सा पीस लीजिए और छान कर उसको इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं तीन बड़े चम्मच चावल का आटा डाल रही हूँ। ये मैं क्रिस्पनेस के लिए डाल रही हूँ फ्रेंड्स, इससे हमारे वड़े जो है ना ऊपर से बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बनेंगे, इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा। तो ये डालने के बाद हम हम सारी चीज़ों को दाल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए मैंने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है यहाँ पर। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब दो मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पर देखिए दो मिनट हो गए हैं तो हाथों पर हम अच्छे से तेल लगा लेंगे। तेल लगाने के बाद देखिए थोड़ा सा हम इसका बैटर ले लेंगे और इसको हाथ पर गोल कर लेंगे सबसे पहले और इसको हथेली पर रखकर इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। तो हमारा वड़ा बहुत ही आसानी से अच्छे से बनकर रेडी हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से वड़ा बनकर रेडी हो गया है। अब यहाँ पर आप छोटे बड़े कितने बनाना चाहते हैं, कितने साइज़ के बनाना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसको मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा हम लेते जाएंगे, गोल करते जाएंगे सबसे पहले थोड़ा सा बैटर को और इस तरीके से हथेली पर रखकर वड़े बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे वड़े बनाकर अच्छे से रेडी कर लिया है। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए मैंने पैन में तेल को गर्म कर लिया है। तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। तो तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स यहाँ पर। अब जो हमने वड़े बना लिए थे ना, तो एक एक कर कर इसमें डाल लेंगे। तो एक बार में जितने आएंगे उतने ही मैं इसमें डाल लूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं चार चार वड़े कर कर इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, तो फ्लेम को मीडियम कर लेना है, तब हम इसमें वड़े डाल लेंगे। उसके बाद मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई कर लेंगे, ना कि हाई फ्लेम पर हमने इसको फ्राई नहीं करना है। तो सबसे पहले पाँच मिनट तक मैंने इसको एक तरफ से फ्राई कर लिया है। तो पाँच मिनट तक मैंने इसको बिल्कुल भी छुआ नहीं है। पाँच मिनट के बाद मैं इसको पलटा रही हूँ। तो देखिए अब दोनों तरफ से अच्छे से कलर आने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, तकरीबन इसको फ्राई होने के लिए आठ से दस मिनट लग गए हैं। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है। ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब दूसरे जो है सारे हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे सारे वड़े बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं। यहाँ पर हमारे बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त वड़े बनकर रेडी है फ्रेंड्स चने की दाल के। तो आप ज़रूर से बनाइए, बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं फ्रेंड्स। और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनते हैं और आसान है इसको बनाना, तो आप ज़रूर से बनाइए और मुझे कमेंट्स में बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है ना तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स इसको टोमेटो सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। तो इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।